तो दीवानों, आज हम देखने वाले हैं Insatiable सीरीज का episode fifth, bikinis and beaches. तो सीन की शुरुआत एक धमाके से होती है, जहां कोई हैकर पैटी के मोबाइल को हैक करके पैटी के मोबाइल से डिक्सी सिनक्लेयर की नेकेड पिक्चर्स पूरे कॉलेज में वायरल कर देता है और इसी रीज़न की वजह से मिस मैजिक जीसस पैजेंट में से पैटी को डिस्क्वालीफाइड कर दिया जाता है, क्योंकि उनकी नज़र में पैटी ने साइबर क्राइम किया था जो कि उसने किया ही नहीं था। वहीं दूसरी ओर बॉब की दुनिया भी हिल गई थी, क्योंकि पैटी के एक गलती के वजह से कोरेली उसे छोड़कर चली गई थी। और अब ब्रिक की दुनिया भी हिलने वाली होती है, क्योंकि डिक्सी ज़बरदस्ती बर्नार्ड फैमिली के साथ रह रही होती है और उसकी सच्चाई सामने आने के बाद मैग्नोलिया उसे धुतकारती है, जिस वजह से डिक्सी ब्रिक का राज खोल देती है और मैग्नोलिया से कहती है, तुम्हारा बॉयफ्रेंड मेरी माँ का कीपर है। और ये सुनते ही मैग्नोलिया के पैरों के नीचे की ज़मीन हिल जाती है और वो सीधे जाकर ब्रिक को पंच मारती है और उसकी ज़मीन हिला देती है। फिर सीन बॉब और पैटी पर शिफ्ट होता है। बॉब पैटी को नेकलेस दिखाता है और कहता है, इसका क्या मतलब है पैटी, तुम्हारी वजह से मुझे कोरली छोड़कर चली गई, मुझे सिर्फ इतना बताओ कि तुमने ये कोरली को क्यों दिया, क्या तुम मुझे दुख पहुंचाना चाहती थी? तो पैटी बॉब से कहती है, अरे नहीं, मैं तो बस कोरली को दुख पहुंचाना चाहती थी, क्योंकि मदर डॉटर पेजेंट के बाद उसने मुझे छोड़ दिया, मैं नहीं चाहती थी कि तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद हो। पर बॉब पैटी ये एक नहीं मानता है। पैटी अपने डिस्क्वालीफाइड होने के बारे में भी बॉब को बताती है, पर बॉब पर इस बात का कोई असर नहीं पड़ता है और अब शायद बॉब पैटी को कुछ भी नहीं करेगा और इसीलिए बॉब पैटी को मुसीबत में छोड़कर चला जाता है, क्योंकि पैटी ने ही उसे मुसीबत में डाल दिया था। फिर सीन ब्रिक और पैटी पर शिफ्ट होता है। पैटी ब्रिक से माफ़ी मांगती है, पर ब्रिक को समझ में नहीं आता है कि ये किस लिए था। तो पैटी आगे होकर उसे कुछ नहीं बताती है कि उसने ही कोरली और बॉब की शादी तोड़ने की कोशिश की है। फिर बात निकल जाती है तो ब्रिक भी पैटी से माफ़ी मांगता है, जो कुछ भी उसने पास्ट में किया था उस वजह से। फिर पैटी उसे माफ़ कर देती है। फिर ब्रिक पैटी से कहता है, अब जब तुम गे हो तो तुम्हें गे कम्युनिटी ज्वाइन कर लेनी चाहिए। ये सुनकर पैटी के होश उड़ जाते हैं। वो ब्रिक से कहती है, तुम्हें किसने कहा मैं गे हूँ? ब्रिक उससे कहता है, इस बारे में तो पूरा स्कूल बात कर रहा है। इतने में ही नॉनी भी पैटी से कहती है, तुमने डिक्सी की पिक्चर्स वायरल की, इस वजह से पूरा स्कूल समझता है कि तुम गे हो और तुम दोनों रिलेशनशिप में थे। इतने में ही वहाँ मैग्नोलिया आती है और वो पैटी से कहती है, हे, मुझे बुरा लगा तुम्हारे बारे में सुनकर, तुम ठीक तो हो? फिर पैटी मैग्नोलिया से कहती है, नहीं, मुझे मिस मैजिक जीसस पैजेट से निकाल दिया गया है। फिर ये सुनकर मैग्नोलिया पैटी से कहती है, अरे कोई बात नहीं है, मैं तुम्हारी इसमें मदद कर सकती हूँ। फिर पैटी मैग्नोलिया से कहती है, तुम तो मेरी कॉम्पिटिटर हो ना, तुम ऐसा क्यों कर रही हो? तो मैग्नोलिया पैटी से कहती है, ऐसा कुछ नहीं है, मैं तो अब कंपटीशन में पार्ट भी नहीं लेना चाहती हूँ और तुम मेरी दोस्त हो, इसलिए मैं तुम्हारी मदद करना चाहती हूँ। फिर पैटी कहती है, ठीक है, हम मिलते हैं। और ऐसा कहकर पैटी वहाँ से चली जाती है। फिर मैग्नोलिया के मोबाइल पर क्रिश्चियन का मैसेज आता है। क्रिश्चियन मैग्नोलिया से कहता है, मुझे अब और टेक्स्ट मत करना, मैं फंस गया हूँ। फिर सीन बॉब क्रिश्चियन और क्रिश्चियन की मॉम पर शिफ्ट होता है, जहाँ क्रिश्चियन की मॉम बॉब से कहती है, आज मेरे यहाँ पुलिस आई थी क्योंकि उन्हें क्रिश्चियन के कार में ड्रग्स मिली थी। फिर क्रिश्चियन कहता है, वो ड्रग्स मेरे नहीं थे, वो मैग्नोलिया बर्नार्ड के थे और उसी ने मेरे कार में वो ड्रग्स रखवाए थे। तो बॉब ये सुनकर शौक हो जाता है कि मैग्नोलिया बर्नार्ड ड्रग्स लेती है। फिर बॉब क्रिश्चियन से पूछता है, क्या ये तुम्हारा पहला जुल्म है? क्रिश्चियन कहता है, हाँ। फिर बॉब कहता है, कोई बात नहीं, तुम्हें सिर्फ कम्युनिटी सर्विस की सज़ा होगी। ये सुनकर क्रिश्चियन वहाँ से स्कूल के लिए चला जाता है। क्रिश्चियन के जाने के बाद उसकी मॉम बॉब से कहती है, मेरे बेटे को जेल होनी चाहिए, वो एक नंबर का कमीना है, दरअसल वो ड्रग्स बेचता है, इसलिए मैं चाहती हूँ कि उसे जेल हो और वो वहाँ से सुधर कर आए। और कोरली ने मुझे कहा है कि आप इस केस को हारने में मेरी मदद करेंगे, इसलिए मैं यहाँ पर आई हूँ। बॉब ये केस हारना तो नहीं चाहता था, पर कोरली को वापस लाने के लिए ये केस हारना ही एक आखिरी रास्ता था। फिर सीन मैग्नोलिया और पैटी पर शिफ्ट होता है, जहां मैग्नोलिया सबसे पहले तो उस हैकर को ढूंढने के लिए कहती है और फिर एक इवेंट करने के लिए कहती है, जिसमें वो Northern Georgia eating disorder recovery clinic के लिए पैसे जमा करेंगे और इवेंट की थीम होगी बिकनी डॉग वॉश। फिर पैटी कॉलेज के हैकर बॉयज़ के पास हेल्प मांगने जाती है, पर वो हैकिंग के बदले पैटी से कुछ मांगते हैं जो पैटी नहीं दे सकती थी, इसलिए पैटी वहाँ से चली जाती है। पर क्रिश्चियन उसे रोक लेता है और कहता है, मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ, लेकिन तुम्हें भी मेरी एक हेल्प करनी पड़ेगी। मैं एक केस में फंसा हुआ हूँ जो बॉब लड़ रहा है, तो वो केस हारने वाला है क्योंकि मॉम ने उससे ऐसा कहा है। क्या तुम उसे मेरे लिए मना सकती हो केस ना हारने के लिए? तो पैटी क्रिश्चियन से कहती है, मुझे पता नहीं। तो क्रिश्चियन पैटी से कहता है, फिर तो मैं भी तुम्हारी हेल्प नहीं कर पाऊँगा। और ऐसा कहकर वो वहाँ से जा ही रहा होता है कि पैटी उसे रोक लेती है और हाँ कर देती है। फिर सीन बॉब और पैटी पर शिफ्ट होता है, जहाँ पैटी बॉब से क्रिश्चियन को जेल ना भेजने के लिए कहती है। फिर बॉब पैटी से पूछता है, तुम्हें कैसे पता उसके केस के बारे में? तो पैटी बॉब से कहती है कि अगर आप उसे जेल नहीं भेजेंगे तो वो मेरे हैकर को ढूंढने में मदद करने वाला है। पर बॉब उसकी एक नहीं सुनता है और वहाँ से चला जाता है। थोड़ी दूर जाने के बाद ही बॉब को ये एहसास होता है कि पैजेट ही उसकी लाइफ है और उसे पैटी को एक मौका देना ही चाहिए, और इसीलिए बॉब पैटी को मैसेज कर कर घर बुलाता है और कहता है, ठीक है, क्रिश्चियन जेल नहीं जाएगा, मैंने बॉब बर्नार्ड से इस बारे में बात कर ली है, लेकिन अब सबसे पहले हमारा काम है हैकर को ढूंढने का, तो तुम जल्दी से क्रिश्चियन को फ़ोन लगाओ और उसे यहाँ बुलाओ। फिर क्रिश्चियन वहाँ आने के बाद साफ मना कर देता है और कहता है, मुझे पैटी के हैकर के बारे में पता ही नहीं चल रहा है। फिर बॉब क्रिश्चियन से कहता है, डील के मुताबिक तुम्हें ये करना चाहिए था। तो क्रिश्चियन बॉब से कहता है, I am sorry, एक ड्रग डीलर पर भरोसा नहीं करना चाहिए।
फिर पैटी क्रिश्चियन से कहती है, ओ एम जी, तुम्हें पता था कि मैं तुम्हें पसंद करती हूँ और इसीलिए तुमने मुझे यूज़ किया। तो क्रिश्चियन प्यार से पैटी के ओर देखता है और उसे कहता है, मुझे नहीं पता था कि तुम मुझे पसंद करती हो, पर अब मुझे पता चल गया है। और ऐसा कहकर बॉब को जेल ना भेजने के लिए थैंक्स कहकर क्रिश्चियन वहाँ से चला जाता है। क्रिश्चियन के जाने के बाद बॉब पैटी से कहता है, ये ज़रूर किसी क्रिमिनल का काम हो सकता है, क्योंकि रेजिना जेल में है और जेल में हैकर मिलना काफ़ी आसान होता है और उसने ही किसी ना किसी की मदद से ये काम किया होगा, मैं पता लगाता हूँ। फिर पता लगाने के लिए बॉब जेल में जाता है। जेल में जाने के बाद बॉब की मुलाकात एक हैकर से होती है जो कि रेजिना के साथ लॉकअप शेयर कर रही थी। वो हैकर दरअसल दिखने में काफ़ी अगली होती है। फिर बॉब उससे पूछता है कि क्या ये क्राइम तुमने किया है, तो वो हैकर कहती है, अगर तुम्हें जवाब चाहिए तो तुम्हें बदले में मुझे कुछ देना पड़ेगा। और वो डिमांड करती है खुद को ब्यूटीफुल करने की। तो बॉब उसकी डिमांड पूरी कर देता है। बॉब उस हैकर का मेकअप करता है और फिर वो दोनों मिलकर हैकिंग का इल्ज़ाम रेजिना पर डाल देते हैं। फिर सीन बिकनी डॉग वॉश पर शिफ्ट होता है, जहां बिकनी पहनी हुई लड़कियां पर सारे डॉग्स मिलकर अटैक कर देते हैं और इसीलिए बिकनी पहनी हुई सारी लड़कियां वहां से भाग जाती है, जिस वजह से पैटी का सपना चौपट हो जाता है। लेकिन उसी समय ब्रिक एंजल बनकर पैटी के लिए बिकनी पहनी हुई गे लड़कियों को लेकर आ जाता है और फिर पैटी ब्रिक को थैंक्स कहती है। ये सब देखकर मैग्नोलिया को बहुत जलन होती है और वो जल्दी से ब्रिक का हाथ पकड़कर उसे साइड में लेकर जाती है और कहती है, तुम सेकंड चांस डिजर्व करते हो, तुमने ये सब मेरे लिए किया। ये सुनते ही ब्रिक मैग्नोलिया से कहता है, नहीं, मैंने ये सब पैटी के लिए किया है। ये सुनकर मैग्नोलिया चिढ़ जाती है और ब्रिक से कहती है, तो ठीक है, पैटी के साथ ही रहो फिर। फिर सीन पैटी के इवेंट पर शिफ्ट होता है। सब कुछ बढ़िया चल रहा होता है सिवाय पैटी के, क्योंकि ये उसका चैरिटी इवेंट था, बिकनी डॉग वॉश, पर उसने अपने ही इवेंट में बिकनी नहीं पहनी थी। पैटी अपनी बॉडी को लेकर काफ़ी अनकंफर्टेबल थी। और फिर सीन नॉनी पर शिफ्ट होता है, जहां नॉनी बिकनी डॉग वॉश के लिए आई हुई एक गे लड़की से पूछती है कि तुम्हें कब पता चला कि तुम गे हो। तो वो लड़की नॉनी से कहती है, एक्चुअली मुझे पहले से ही पता था, पर मैं एक टीनेजर थी और मुझे ऐसा लगा कि ये सब बस एक टीनेजर वाली प्रॉब्लम है। मेरी एक बेस्ट फ्रेंड थी, मुझे उस पर क्रश था और जब मैंने उसे उसके बॉयफ्रेंड को किस करते हुए देखा तब मुझे ऐसा लगा कि मुझे मर जाना चाहिए। और फिर मेरी ऐसी फीलिंग से उस दिन मुझे पता लग गया कि मैं कौन हूँ। दरअसल नॉनी खुद गे थी, वो पैटी पर मरती थी और इसीलिए वो ये सब समझने की कोशिश कर रही थी कि उसके अंदर ये सब क्या चल रहा है। फिर सीन पैटी और एक ट्रांसजेंडर लड़की पर शिफ्ट होता है। दोनों भी मिरर के सामने बिकनी पहनकर खड़ी होती है, पर काफ़ी अनकंफर्टेबल फील कर रही होती है। लेकिन हिम्मत जुटाने के बाद पैटी और वो ट्रांसजेंडर लड़की फाइनली बाहर आ जाती है, लेकिन शर्म आने की वजह से वो दोनों भी खुद को ढक लेती है। फिर बॉब वहाँ आ जाता है, इसलिए वो ट्रांस गर्ल वहाँ से चली जाती है। बॉब पैटी से कहता है, मैंने सब संभाल लिया, ये सब रेजिना ने किया था और तुम फिक्र मत करो, मैंने मिस मैजिक जीसस में बात कर ली है, तुम्हारा सिलेक्शन फिर से हो गया है। ये सुनते ही पैटी खुश हो जाती है और बॉब से माफ़ी मांगने लगती है और उससे थैंक्स भी कहती है। फिर ब्रिक वहाँ आ जाता है, वो बॉब से अपनी माँ के बारे में पूछता है पर बॉब वहाँ से चला जाता है। फिर ब्रिक पैटी को कॉफ़ी के लिए पूछता है। पैटी एकदम से शॉक हो जाती है और ब्रिक से कहती है, हे मैं पतली हो गई हूँ इसलिए मुझ पर इतना लाइन मार रहे हो क्या? तो ब्रिक उससे कहता है, नहीं मैं तुम्हें सच में पसंद करता हूँ। और फिर ये कहकर ब्रिक अपनी फीलिंग को रोक नहीं पाता है और पैटी को किस कर लेता है। फिर क्या होना था, उन दोनों का मस्त चलता रहता है और ये सब दो लोग देख लेते हैं, एक तो है नॉनी और दूसरी है मैग्नोलिया। नॉनी को सडनली ये रियलाइज़ होता है कि उसे भी मर जाना चाहिए और वो कहती है, ओ माय गॉड, क्या मैं गे हूँ? तो इसी के साथ एपिसोड फिफ्थ यहीं पर फिनिश होता है। आगे क्या होता है ये जानने के लिए बने रहिए मेरे चैनल deewane hai hum पर। जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में।